गुड़ मॉर्निंग गैस अभी सुबह की पाज बाद चुक है मैं बहुत जल्दी निन से जाग गया हूँ क्योंकि आज मैं कहीं पर जा रहा हूं मतलब सुबह शुबह मैं उठके अभी रेडि होने जा रहा हूं क्योंकि आज मैं नानी को लेकर मेडिकल परपूस गौहरी जा रहा हूं तो इसले सुबह शुबह जागना पड़ा वगई है चलिए रेडि होते आ अप लोग बने रही है क्योंकि वीडियो काफी जबरदास्ता धाम का होने वाल है तो घणी अपरली मैं रदी हो गया हूं पुरा कापर अपरा लगा के शु सु पैन के तो घर चलिए चलते हैं आई था तहा थे पहनू रभ मतने आई था दो पाल ते ना ते हैं तो मांने रभ साथ था रभ पने आई तो गाइज हम लोग फाइनली होस्पिटल पहुच चुके है गुहाटी में तो यहाँ पर देखिए सभी एक साथ बैठे हैं और यहाँ पर देखिए कोका कोला का कितना अच्छा फ्रीज रखा हुआ तो फाइनले हम लोग भुहाटी आ गए है सिक्स माइल मतलब यहाँ पर रौहमान होश्पितल है तो रौहमान होश्पितल में हम निउर्व बिभाग में डॉक्टर दिखाने के लिए हमारे नाने को यहाँ पर लेकर आया हो सिक्स माइल तो गैस एक नजार आ देख लिएजी कि अंगा जौट को फार सब्सक्राब अबर पीकर में थो नर्मार को बढ़ीव में यहां में उल्म का जाएंगें शाहना का उसने पार आजने ठीक्राथ हमेड़ में उल्मार और हमेडों नर्वार का ज़ियोटो अब अब आपका एंगहाएं दिखा के कुछ टेस्ट दिया था तो करवा के अभी होटल में है हम लोग सभी एकसाद खाना खाने के लिए तो यहाँ पर बैठे हैं देखिए तो गाइस हम लोग यहाँ पर सिक्स मैल में होश्पितल के साथ ही जाये हुआ है तो गा Premiere शर्राफारे ममस सब्सक्राइब में जोबिदे 600 जितना होश्पितल में दखाने की कोशिश करोंग। है भी खाना उर्ड के छाना देदिया यह देकिए गलाई यह दाल है, यह साथ में पपर दिया है, यह निम्बू, और यह गाइस, और देखिए आलू, और यह क्या चातनी है, पता दिये कुछ, मतलब और भाजी है, साथ में चावाल है, तो खाना खते हैं गाइस, और चिकन मंगवा है, चिकन, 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 इतना दूर आए है, तो चिकन खाएंगे ना गाईज चले खाना खता है तो गाईज आभी खाना खाके होटल के पास ही यहां पर चोटा सा दुकान है साथ में बैठे है कि साट यहां पर होटल है और एक चीज दिखाता हूँ आप लोगों को मैं तो गाईज फाइनले सारा काम कतम हो गया है गोहाटी में जो रहमान होस्पितल में आये थे नानी को दिखा दिया है तो डॉक्टर ने देखा टेस्ट करने के लिए दिया था टेस्ट करके रिपोर्ट तो मतलब निकल के रिपोर्ट दिखाया तो प्रिस्करब करके मेडिसिन अब लोग उसे आए कुछ खाने के लिए तो चलिए गाइस घर में जाके अभी निकलने वाले है गुहार्टी से तो घर में जाके बात करेंगे आप लोग से अब लोग से कि अब नरूड आवर दूसी बार प्श्वार्ट प्श्वार्ट अब करेंगे वेंगे तो गर देख वेंगे शुड़ कर दो लोग है प्श्वार्ट यह है विर देख प्राट यह है विर देखने कि अजुँआ पूँआ पूँआ पूँआज को जबन को जब सुछब आटाइब पूँआ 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 देखें आप लोगों ने कारनीबल इनिवास सिटी मॉल एन रबी सिटी मॉल तो गाइज यहां एक दिन आके शॉपिंग करने का इरादा है अभी आएंगे तो गाइस देखिए अभी फारजीन क्या कर रही है ये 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 गुफा में चुपी हुई है साथ में हाथ में किटकेट लेके चोड़ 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 नाकाम कोशिश की जा रही है तो गाइस एंड आप डडे मैं बहुत टायर्ड हूँ आज मतलब सारा दिन गुआ हर्टे घुम घुम के तिन घंटा लगता है जाने में तिन घंटा लगता है आने मतलब गारे में छे गंटा और अभी-अभी मैं है ज़स्त घर में आया हूँ अब बहुतथा करूबरा दिन था आज का फाइनली कमी कि नानी का सीटी स्किन करवाया एक्स्ते कर वह है लाटेज़ भी करवाया तो सिटी स्किन में ऐसा आया तो कुछ एट्रोपिक चेंजेज आ रही है मतलब एज की वजह से और एक्स्रे में आया है जो बैक्बून होता है ना बैक्बून का मतलब तो खुरा फ्रेक्चर हुआ है और ब्लाड रिपोट जो है वो ठीक था किये कुछ प्रॉब्लेम नहीं है वैसा बस जो बोड़ी श्रिंकिंग है जो कापता रहता है उसके लिए एक्स्टर करके कुछ मेडिसिन दवाई लिखके दिया है पता नहीं कैसा काम करेगा या नहीं तो कल से मेडिसिन इस्टर्ट होगा तो गाइस सारा दिन किसी और को भी मिस कर रहा था क्योंकि आज सारा का सारा दिन घर में नहीं थे तो कौन किसको मिस कर रहा था गाइस आप लोग देखिए ये गाइस फारजीन को है लगाइस ये देखिए गाइस फारजीन तो मैं आते ही गारी में जब था बुलाया था तो मा और उसकी उसकी भी मा सभी भाग के गई थी और वो भी साथ में गई थी और अभी ये मेरी रूम में सोई हुए है यहाँ पे प्लेस खाके देखिए पुरा चौपट कर दिया तो अभी सोई हुए है तो गाइस आज का दिन काफे ठकन वरा था बहुत टायड हूं मैं अगर आप लोग ये ब्लोक अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना चैनल को सब्सक कर दिया है एक खाके चौपट करके रखा है और दुसरा याँ पेर तो यह देने के लिए बोल रहा है भी नहीं दूंगा तो गई चरिया चलते हैं मिलेंगे ऐसे कुछ खास ब्लोक विडिया में तब तक के लिए बाई सच में बहुत टायर्ड हुआ है